जहिन दोस्तों, स्वागत है आपका दपारस वुप्तेशो के एक और शांदार एपिसोड में, जिसमें हम आज आपकी मुलाकात करवाने वाले हैं IAS दिव्यांशु चौधरी सर से, जिनोंने UPSC जैसे टुफ़ेस्ट एक्जाम में All India Rank 30 हासिल करी, तो आइए जानते हैं सफलता की कहानी है, आइए, शुरू करते हैं, दिव्यांशु सर आपका बहुत-बहुत स्वागत है थे ता पारस वुप्तेशो में, थैंक्यू पारस जी, थैंक्यू सो मच वर इंवाइटिंग में, सर सबसे पहले तो आपका बहुत-बहुत धन्यवाद, आपका बहुत इ जाना चाहते हैं, कि वो ऐसी कौन सी चीज है, जिसने आपको UPSC की तरफ एट्रेक्ट किया, पारस जी, UPSC का सपना, मैं यह नहीं कहूंगा कि शुरुवात से मैं इसको संजो कर बैठा था, मेरे पेरेंट्स ज़रूर मुझे बोलते थे कि सिविल, प्रशासनिक सेवा में अब जब जाएंगे, तो वो एक बहुती अच्छा करियर ओप्शन है, और उससे अब काफी लोगों की मदद कर पाएंगे, पहले मैं इतना इंकलाइन नहीं था सिविल सर्विसे के प्रती, तो बी वेरी ओनेस्ट, लेकिन जब मैं अपने कॉलेज गया, तो वहाँ पर मैंन अब मेरे को ये चीज रियलाइज हुई कि जो मैं जिस तरह का व्यक्ति हूँ, मेरी फुलेस्ट पोटेंशल को एकसाइज करने के लिए, तो वहाँ से मेरा जुकाव सिविल सर्विसे की तरफ हुआ, और उसके बाद मैंने रीसर्च किया थोड़ा, मैंने जो आईस ओफिसर प्रेजेंट लिए उनसे बात भी करी कि किस तरह का करियर प्रोग्रेशन होता है, कैसा काम होता है, तो उस हिसाब से फिर मैंने डिसिजन लिया कि मैं सिविल सर्विसे में आना चाओगा, जब आपको रिजल्ट आया है, जब आपने औल इंडिया रैंक 30 हासिल करी, आपके पेरेंट्स वर क्या रिएक्शन था? आपकी रिलीव ज़रूरती कि चलो अब इसका जो तफ टाइम है वो खतम हो गया, और वो काफी कुछते है, क्योंकि यह उनका बच्पन का सपना था मेरे लिए, तो थैंक्फुली वो पूरा हो गया, बहुत अच्छी बात है, हर मावाप का सपना होता है, कि उनका बच्चा जो है आगे चलके अपना नाम रोशन करे, सर एक यूपीसी की तैयारी के साथ में सार एक बहुत बड़ी भ्रांती भी है, उसको हम कह सकते हैं कि एक प्रचलन में है, कि यह इनि किसी को यूपीसी की तैयारी करना है, तो सो कोचिंग क्लासेज जॉइन करना बहुत ही आउश जी मेरे साब से इस क्वेस्चन का अंसर में अच्छे से इसलिए दे सकता हूँ, क्योंकि मैंने कोचिंग करी है, तो मैं उसके महत्व को समझता हूँ, मैंने GS की कोचिंग और Maths जो मेरा Optional था, दोनों की कोचिंग मैं दिल्ली से करी है, और अगर मैं अब, जब मेरा सेलेक् में तो definitely जो material market में होता है, और जो test series होती है, वो लगा कर आप prelims clear कर सकते हैं, और mains में भी similar strategy के साथ आप अप्रोच कर सकते हैं, तो मेरे साब से आजकल, जैसे आप देखेंगे, इतनी सारी websites हैं, उन पे सारे coaching का material आपको freely उपलब्ध होता है, तो there is absolutely no need of going for a coaching, चाहे वो Hindi medium हो, चाहे वो English medium हो, इंटरनेट पर जितना भी material available है, उससे आप easily अपने आपको अच्छी तयारी से ढाल सकते हैं. Sir, UPSC के इतना बड़ा slabor से इतना विशाल slabor जिसको हम बोल सकते हैं, तो sir, उत्तिस slabors को आपने किस प्रकार से क्या strategy ती सर आपने cover कैसे किया उसको? यह बात तो सच है कि एक काफी common notion रहता है aspirants के बीच में कि everything under the sun is covered in UPSC, तो basically जो भी हमारे आसपास हो रहा है, वो सब कुछ UPSC में आता है, पर मेरे साब से हमें सबसे पहले एक चीज़ यह देखनी चाहिए कि UPSC भी ultimately exam है, UPSC का मतलब यह नहीं है कि आप घ्यान बटोरते चले जाएं और आप exam में उसे दिखा न पाएं, it is very important कि आप पहले UPSC का syllabus देखें, उनके previous year question papers देखें, आप analyze करें अच्छे से कि कौन-कौन से topics हैं जिन से frequently questions पूछे जाते हैं, उसके बाद उस importance के हिसाब से अपने subjects को पढ़ें, यह मैंने priority की जो approach थी, यह शुरुआत स पता था कि अगर इस तरह के question आएंगी तो उसका answer मैं इस तरह से कर सकता हूँ, तो what I want to say is कि UPSC में material इतना ज्यादा available है कि कोई भी इंसान बहुत ही, I would say आश्यरे चकित रह जाएगा कि मैं क्या पढ़ू और कैसे पढ़ू, तो उसकी सबसे basic चीज यह होनी चाहिए, कि ज previous year question papers और syllabus को ध्यान में रखके उनको पढ़ें, तो इससे आपका एक set pattern बन जाएगा और वो आपको आगे revision करने में भी help करेगा. Sir, UPSC की तयारी की जो आपकी यात्रा रही, Sir, कई उसमें ऐसे बहुत ही जादा महत्पूर्ण और ऐसे challenging टास्क हुए होंगे, तो सबसे जादा आपके चैलेंजिंग क्या राज़ार उसमें? UPSC की जर्नी में challenges तो देखे आते हैं, ups and downs daily basis पे होते हैं, मतब मान लीजे आपको इप्रिलिम्स का mock test attempt कर रहे हैं, आपके marks अच्छे नहीं हैं, अप्रिलिम्स मान लीजे एक या डेढ़ महीने दूर है, तो आप obviously demotivate हो जाएंगे कि पता नहीं मेरा होगा भी या नहीं हो और उसके साथ ही मैंने भी, क्योंकि मेरा लक्ष था कि मुझे exam clear करना है, तो मैं भी अपने आपको motivated रखता था कि अगले test में अच्छा करेंगे उससाब से, लेकिन एक जरूर बहुत बड़ा challenge मेरे लिए तब आया था, जब मेरा first attempt का interview हुआ था और वो अच्छा नहीं गय आकर prelims की तयारी में फिर से लगना था, क्योंकि एक बार अगर आपका interview के बाद भी नहीं होता है, तो भी आप वापिस prelims से ही start करते हैं, तो thankfully उस challenge को मैं overcome इसले कर पाए, क्योंकि मैंने prelims की तयारी बीच में कर ली थी, तो वो बहुत जरूरी है इस exam में जो मुझे लगत और आपका confidence अगर अच्छा है, अगर आप motivated है अपने लक्षे के प्रती, तो चीज आसान हो जाती है, सर हर किसी के strategy होती है, एक रणनीती होती ही किसी को crack करने के लिए, सर UPSC क्रेक करने के लिए आप भी क्या रणनीती थी, देखिए UPSC में जैसा की सब aspirants को शायद मालूम होगा, तीन stages होती है, prelims, mains और interview, तीनों की strategy अलग-अलग होती है मेरे साब से, तो prelims में मेरी strategy बेसिकली ये थी कि मैं basic books को बार-बार revise करूँ, और test series काफी दूँ, तो मैंने, जैसा कि मुझे याद है, अपने first attempt में मैंने करीब करी, prelims के 100 mock test दी होंगे, और in my second attempt, क्योंकि मैं थोड़ा confident हो गया था, तो मैंने वो number drop down करके around 60 to 70 किया था, पर आप ये देख सकते हैं कि अगर आपको prelims ace करना है, तो आपको at least 50 to 60 mock test दे नहीं पड़ेंगे, तो वो एक strategy मेरी prelims के लिए थी, mains के लिए ये होता है कि previous year questions एक बहुत बढ़ा guide होते हैं आपके लिए कि कि इस तरह के questions पूछे जा सकते हैं, तो books और जो sources है वो limit हो जाते हैं पर उनको revise बार बार करना पड़ता है, तो again test series का role बहुत important है, आपको 3 घंटा बैटके एक paper लिखना होता है, 20 questions होते हैं तो उसमें speed कैसे अच्छी हो, किस तरह से आपका content अच्छा हो, फिर आप उसको detailed application form, उसमें basically जो जो भी मैंने लिखा है वो मैं ठीक से कहूँ, अपनी hobbies वगेरा, अपने interests, अपने courses जो मैंने किये हैं, और उस हिसाब से फिर मैं interview में अच्छा perform कर पहूँ, सर जैसे बात करते है current affairs की, तो सर आप अपनी studies के दौरान current affairs से कैसे update रहे, और मतलब किन-किन संस अपने अपने उपयोग किया होगा, तो उसके बारे में कुछ बताएं से, current affairs मुझे लगता है कि काफी important role play करता है UPSC selection में, तो पहले तो obviously हर aspirant से अगरा बात करेंगे, particularly जो English language से देते हैं, वो Hindu एक news पर आता है, उसको refer करते है, तो मैंने भी वहीं से शुरू किया था, Hindu newspaper कैसे पड़े, तो मैंने वो देखा और उसके साब से फिर मैंने newspaper पड़ा, तो मेरा newspaper का time कम हो गया, फिर मैं समझने लग गया, उसके बाद मैं जो coaching है, जैसे मैं Vision IS की coaching जो है, उसके current affairs magazines पड़ता था, तो एक बार आप वहां से comfortable हो जाते हैं, फिर आप current affairs magazines पर जाते हैं, तो ये दो resources मैंने मोटे-मोटे यूज किये, इसके अलावा मैं current affairs के notes भी बनाता था, तो उनको मैं monthly या weekly basis पर revise करता था, so that I gained confidence before going into the exam. Sir, जैसा कि अभी बहुत चर्चा में है AI, Artificial Intelligence, तो सर क्या इस technology का आपने भी कभी उपयोग किया अपनी UPSC की तैयारी के दोरान? देखें, मैंने in particular AI का उपयोग तो नहीं किया है, लेकिन मैंने digital technology का obviously काफी use किया है, जैसे for example, internet पर एक website है freeupscmaterials.com, उस पर आपको जितना material possible है UPSC का, हर coaching का, चाए वो test series हो, चाए study material हो, वो आपको freely available है, तो मैंने उस website का काफी use किया, जिसकी वज़़े से test series मेरे को free मे लेकिन अब जब मैं current phase में देखता हूँ, जैसे अब chat GPT का हम सबने नाम सुना है, chat GPT के इतना अच्छा ही है, यह platform में जा आप कोई भी question लिखते है, उसका फटा-फट answer आजाता है, तो definitely आप in platforms को use करी सकते है to get answers very quickly, जिसकी वज़़े से आपका Google पे जो search करने का time है, वो I would definitely suggest the aspirants to go for AI, जैसे UPSC जो है, बहुत ही long distance process, बहुत जाधा समय लगता है उसमें, सर इस दोरान आपने अपने आपो कैसे motivated रखा, क्योंकि आजकल patients की बहुत कमी होती है, तो आप सर अपने आपो कैसे motivate करते थे सर उसमें, यह काफी actually important question है, क्योंकि जब आप start करते हैं preparation, आ आप बहुत full of confidence and motivation होते हैं, कि मैं तो first attempt में निकाल लूँगा और मैं सब पढ़ लूँगा, बट जब आप एक बार चीजे पढ़ लेते हैं, तब उसके बाद जब आपको चीज बार-बार revise कर रही होती है, तब आपका interest थोड़ा कम होता जाता है, और subsequently जब आप यह attempts भी आपके बढ़ते जाते हैं, और वो same चीज आप बार-बार पढ़ रहें रिवाइस कर रहे हैं, तो एक तरह से एक, I would say, lethargy or complacency आजाती है, कि मैं क्या कर रहा हूँ, मैं यह क्यू कर रहा हूँ, तो उस वक्त अपने आपको motivated रखना बहुत ज़रूरी है, तो first तो obviously मेरे parents, उन्होंने हमेशा मेरा motivation level high रखने की कोशिश करी है, so I am very thankful to them, उसके अलावा, personal level पे I also used to listen to motivational songs, movies भी मैं देखता था, तो उस तरह से I used to keep my motivation level साथ, तो जैसे कौन सी movies आपको motivate करती थी, जैसे मेरी एक बहुत favorite movie है, Bollywood की, Iqbal, जिसमें एक मूक बदिर बच्चा है, वो Indian cricket team म select होता है, और वो movie मुझे काफी realistic भी लगती है, मतलब उसमें मुझे कहीं भी ऐसा नहीं लगता कि कोई कुछ ऐसा dramatize कर दिया है कि इस बच्चे का लग अच्छाता है इस तरह से, तो वो मुझे बहुत एक close to the heart movie एक कह सकते है, तो इस तरह की movies मैं definitely prefer करता था, सर, stress को दूर करने के लिए आप क्या करते थे, कैसे को songs वगरे सुनते थे या, songs is definitely काफी अच्छे stress busters होते हैं, तो वो तो मैं करता ही था, definitely I used to listen to them, उसके अलावा कभी कोई TV series देख लिया, जैसे जब मैं second attempt में interview की तयारी करना था, तो TVF का जो series है, aspirants, वो release हुआ था, तो वो मैंने देखा था, उससे काफी light feel हुआ, क्योंकि उसने actually, हम aspirants की journey को truly reflect किया था, तो इस तरह से I used to keep myself motivated, I used to search those things, जिससे मैं थोड़ा अपने आपको zone में रख भाऊं, कि मैं demotivate ना हो जाऊं किसी test में कम score आने से उस तरह से, तो वही मैं करता था, सर, जैसे जो aspirants हैं सर, एक बार attempt fail हुआ, दूसरी बार attempt fail हुआ, तो कई बार वो भी demotivate हो जाते हैं, और खासकर जो हम बात करते हैं कुछ लोगों की, या घर की बात करें, माता पिता की बात करें, तो वो भी पूछते हैं, क्यों नहीं हो रहा है, तो कही ना कही एक माहौ टेंशन वाला बन जाता है, तो सर, ये जो failure है, बार बार attempt में fail होना, सर, इसको, जैसे आपको भी पहला attempt fail हुआ, आपने बाता है, तो सर, कैसे उसको कोई, जो है, ओवर काप कैसे कर सकता है, सर, पारस जी मुझे लगता है, इस question के दो पहलू है, पहला तो ये है कि, जैसे अगर मैं आपको broadly बताओं, काफी aspirants आपने ऐसे देखे होंगे, जो 5th, 6th attempt में निकालते हैं, काफी ऐसे होते हैं, जो 1st, 2nd में भी निकाल लेते हैं, काफी ऐसे होते हैं, जिनके 6 attempt के बाद भी selection नहीं होता है, तो मुझे लगता है, इसमें 2-3 pointers हमें शुरुआत में ध्या तो मैं कोई और alternative career stream देखूंगा, तो मेरे साब से अगर आप इस preparation में आ रहे हैं, तो सबसे पहले अपने आपको ये एक attempt number fix कर लें, और मैं ये नहीं कह रहा कि आप उसके बाद attempt नहीं दें, लेकिन अगर आपको लग रहा है कि आप बेरोजगार बैठके वो attempts दिये जा रह पहला तो मेरा suggestion ये है, दूसरा मेरा suggestion ये है कि motivated रखने के लिए जैसे मैं आपको कहा कि songs, family, इन सबका support तो काफी जरूरी है, उसके अलावा ये चीज़ देखना बहुत जरूरी है कि मानलीजे आपने कोई exam दिया आप उसमें fail हो गए, जैसा आप mains में fail हो गए, या आप interview के दो-तीन attempt देने के बाद भी हो margin छोटा होता वा नहीं दिख रहा है, तो आपको ये समझ लेना चाहिए कि preparation आपके लिए नहीं है, आप कुछ और करें, लेकिन अगर आप कोई लग रहा है कि आप अच्छे से महनत कर रहे हैं, और वो margin बहुत छोटा होता जा रहा है, और बस एक attempt ही शायद और लगेगा, जिसमें आप उस hurdle को पार कर जाएंगे, तो तब आप उसके according महनत करें, तो मेरे साब से ये बहुत important है कि आप analyze करें खुद की strengths और weaknesses और उसके हिसाब से जर्णी में proceed करें, सर बिलकुल आपने बहुत सही बात कहीं सर, और इसी चीज के लिए ज अभी UPSC तोड़ा ट्रेंड में है, तो UPSC, UPSC करे जा रहे हैं, इस्टुएंट यह नहीं रेखते हैं कि हम किस चीज के लिए capable हैं, यह हम क्या कर सकते हैं, तो यह भी perspective है, कई लोगों को देखा सर, तैयारी करें जा रहे हैं, उमर भीद गई तैयारी कर रहे हैं, वो कर र मेरे पेरेंट्स का जो योगदान था, जैसे मैंने पहले ही बताया काफी important था वो, वो actually इस बात से मतलब आया था कि मेरे पेरेंट्स professors थे, तो being teachers themselves, they really knew the importance of education, उनको पता था कि कौन-कौन से ऐसे careers हैं, जो अच्छे हैं, और किसमें आप अच्छे तरह से well settled होके, लोगों की सेवा भी कर सकते हैं, और इस तरह से आप अपना career plan कर सकते हैं, तो वो एक support था, जो उनके educational background से आता था, जिसकी वज़े से मुझे काफी जादा मदद मिली अपने career को streamline करने में, और उसके लाबा मेरी family मेरी एक younger sister है, वो अभी उनका भी PG खतम हो रहा है indoor MGMC से, तो उनका अभी काफी सही होग रहा क्योंकि जैसे कभी मैं exam लिख रहा था और test paper scan करके भेजने होते थे, upload करने होते थे, तो she used to do that, तो कुछ operational चीज़ें जो exam में होते हैं, जो आप normally नहीं करना चाते हो, because आप वो time अपने पढ़ाई में देना चाते हो, वो मेरी sister ने मेरे लिए किय Sir, आपने आपके writing skills को सुधारने के लिए Sir क्या किया? जो papers होते हैं, जिसमें आप अच्छे से लिख सकते हैं, जैसे essay हो गया, या जैसे मेरा optional था mathematics, या और भी कोई optional इसमें समय मिल जाता है, उसमें मैं writing अच्छे से लिखता था, and I used to do simple things like underlining keywords, putting them in boxes, writing in point format, तो मेरे को लगता है कि अगर आप कुछ set standards से चलेंगे, तो वो आपक Sir, आपको UPSC का interview का अनुभाव कैसा रहा, Sir? 2.75 में से 146 marks थे, फिर second attempt में मैंने realize किया कि मुझे अब अच्छा करना है, तो मैंने mock interviews ज्यादा दिये, और उसके बाद जब मैंने confidence से interview दिया, अपने area से मुझे questions भी पूछे गए, तो मैंने उनके अच्छे से जवाब दिये, hobbies से भी अच्छे questions थे, तो मैंने उसके answer ठीक है, तो I got 206, तो basically, जो मेरा selection हुआ है, वो इसी 60 marks के gap की वज़े से हुआ है, तो interview played a really important role in my selection, और मेरे सबसे interview में सबसे important यह है कि आप confident रहें, किसी भी तरह का question आए, एक बार 10 second calm down होके, सोच के जवाब दें, जो बहुत important है, ऐसा नहीं की question आया, तुरंती आपने जवाब कि अगर आपको आता है, तो वो आपकी आतुरता भी दिखाता है, कि आप काम नहीं, और अगर आपको नहीं आता है, तो वो आपका चेहरे पर आ जाएगा, कि यह क्या पूछ लिया मुझ से, तो मेरे साब से वो बहुत जरूरी है कि काम composed रहना, interview में is the most important thing. मैं आपसे सवाल कुछना चाहता हूँ, चुकि अभी सर मैंने देखा है काफी YouTube पे जो content चल रहा है, चाहे किसी भी चीज को लेकर को यूपेसी की तैयारी को लेकर दी चल रहा है, तो उसमें मैंने देखा है कि कई जगे पर ड्रुग्स ता बहुत ज़ादा नाम आता है, ब जो भी अलग जो दूसरे जो ड्रुग्स लेना common है, तो इसको लेकर साब पर क्या विचार है सर, देखे पारज जी इसमें मेरा बहुती clear stand है, जो लोग इस content को consume कर रहा है, उनको सबसे पहले ये समझ होना बहुत जरूरी है, कि ये content सिर्फ इसलिए बनाये गया है, ताकि य अगर कोई comedy वीडियो में ये चीज डाल रहा है, तो उसका purpose समझी आप कि वो comedy करना चारा है, वो आपको ये नहीं बोल रहा है कि आप ये करने बैट जाएं, और obviously अगर आप कभी भी उनके वीडियो को analyze भी करेंगे या उनके career को देखेंगे भी, तो आपको पता चलेगा कि अगर वो UPSC की तयारी कर रहे है, किसी भी important exam की तयारी कर रहे है, तो वो उसमें successful नहीं हो पाए, क्योंकि वो ये सब चीज़े कर रहे थे, तो उतनी समझ आप में होनी चाहिए, अगर आप में उतनी समझ नहीं है, तो मेरा ये suggestion रहेगा कि इस तरह का content पहली बात तो consume ही न नहीं है, मैं हमेशा इन चीजों से दूर रहा हूँ, और thankfully मेरा selection हो गया, और मेरे जितने भी दोस्त हैं, जो मेरे batchmates हैं, वो सब इन चीजों से दूर भी रहे, तो मतलब मुझे कहीं नहीं लगता कि इस तरह का कोई भी चीज किसी aspirant को करना चाहिए, अगर वो serious है अपने dream क जैसे अभी एक आपको मौका मिले, या एक सजेशन आप हमें दे, यदि कोई बच्चा 10th या 12th में है, और वो इसने सोचा कि मुझे UPSC क्रैक करना है, मुझे IES बनना है, उसके लिए क्या स्टेजी होना चाहिए, यदि आप उस बच्चे की जगे रहते सपोज यदि आपक करने का आपको मौका मिलता, तो आप क्या एक स्ट्रेजी बनाते हैं और किस प्रकार से फिर आप पहले ही अटेंट में उस स्ट्रेजी के अपना करके और अपना पहले अटेंट में क्लियर कर लेते हैं, मुझे लगता है पारश जी इसमें भी दो पहलू है, पहली चीज तो से ही एक पुश होता था, लेकिन जब वो कॉलेज इस गए अपने तो उनको रियलाईज हुआ कि UPSC मैं नहीं करना चाता हूँ, मैं MBA करना चाता हूँ, या मैं जॉब करना चाता हूँ, मैं बाहर जाना चाता हूँ विदेश में, तो पहली बात तो यह कि इस उमर में अगर आपने सही में आपका ड्रीम है कि आपको यही करना है, तो मैं पहली बात तो वही एक बहुती काबिले तारीफ बात मानता हूँ, कि आपने एकनी जल्दी सोच लिया कि आप यह करना चाते हैं, और दूसरी चीज यह है कि अगर आप कोई भी कोर्स देखें, UPSC जैसे मानली अगर आपको देना है, तो आप ग्राजुएशन के बाद ही दे सकते हैं, इंडिया में मिनीमम ग्राजुएशन का जो, I would say, years हैं, वो 3 हैं, अगर आप arts या किसी और कोर्स में जाते हैं, इंजिनरिंग में 4 है, medical में और जाधा बढ़ जाते हैं, 5-5, तो मेरा यह suggestion रहेगा क कि जब आप 10th में subjects लें, या 12th के बाद भी आप UPSC करना चाहते हैं, तो subject हमेशा अपनी पसंद का चुने, चाहे वो science हो, चाहे वो और भी हो, commerce हो, या arts हो, जो भी हो, क्योंकि सिर्फ इस चीज़ के लिए, एक art subject को उठा लेना कि मुझे UPSC करना है, 3 साल बाद, हो सकता है आपको subject पसंद दीना है और फिर आपका dream भी drop हो जाए, तो मेरा suggestion यह 10th, 12th में अपना पसंद का subject चुने, उसमें अच्छे से पढ़ाई करें, उसको एक बाद depth में देखें कि क्या इसमें career में बना सकता हूं या नहीं बना सकता हूं, अगर फिर भी आपको लगता है कि प्रेस्ट पर focus करें, पहले अपना career देख लें, अपना graduation तक देख लें, उसके बाद अगर आप UPSC करना चाहते हैं, तो उस हिसाब से आप follow up करें. Sir, UPSC में क्या language भी एक barrier है, suppose यदि कोई बच्चा हिंदी मीडियम से belong करता है, तो क्या उसको English मीडियम के बच्चे comparatively जादा मेहनत करनी पड़ती है? ये actually, अगर आप देखें results में, तो ये थोड़ा evident है कि English मीडियम के students जादा select होते हैं as compared to Hindi मीडियम, तो मैं इस चीज़ को deny तो नहीं करूँगा, हिंदी मीडियम में मेहनत जादा करनी पड़ती है, वो बात सही है, लेकिन एक चीज़ मैं बहुती clearly बोल देता हूं कि अगर अगर आपने तैयारी अच्छी करी है, तो आपका mode of communication, चाए वो interview हो, चाए वो mains हो, उससे फरक नहीं पड़ता कि आप किस mode में paper दे रहे हैं, आपका अगर content अच्छा है, अगर आप बोल अच्छा पाते हैं, अगर आप अपने points को logically put forward कर पाते हैं, तो मुझे नहीं लगता कि language is a barrier, but yes, Hindi medium को in general थोड़ा ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है as English medium students, but अब हम देख रहें जैसे last year top 20 में, top 30 में दो लोग थे Hindi medium से, और अब वो number बढ़ता ही जा रहा है, तो in the coming years, जो Hindi medium के students हैं, उनका number बढ़ेगा ही बढ़ेगा, that is for sure, तो इसलिए इस बात से कभी आप को अपने आपको demotivated मैसूस ना करें, कि आरे English medium का जादा selection है हमारा तो हो गाईगी, तो वो चीज़ नहीं है, बस अपने content और अपनी तयारी पर focus करें. Sir, एक बहुत ही थोड़ा सा एक आपसे personal सवाल है, चुकि मैं भी इंजिनियर हूँ, और उस समें जब हम इंजिनिरिंग करें तो समें 3D at a movie आई थी, तो उसमें बाबा रंचोरदास ने काफी अच्छे बाते बताई, तो सर उसमें करेक्टर रहता है, साथ सोहान यासे कर यह एक मजाग भी उड़ाया गया है कि पहले तुमने इंजिनिरिंग करी फिर उसके बाद MBA किया, है ना, तो जब इंजिनिरिंग करनी थी तो MBA क्यों किया, सर मैंने देखा है कि आप मतलब आपने भी पहले इंजिनिरिंग करी, और आपने MBA किया, और यूर इन civil services, तो सर लो पहली बात तो यह हो गई कि जैसे जैसे आप बड़े होते हैं, आपकी priorities change होती है, पहली बात तो यह हो गई, जैसे जब मैं 21 का था, तो मैं सोच रहा था कि मैं civil services में जाओं या ना जाओं, या मैं MBA कर लूँ, या मैं job ले लूँ, मेरे पास यह तीन रास्ते थे, masters from abroad was never a choice for मैं को वो करना ही नहीं था, तो मेरे को यह realized हुआ कि उस वक्त मुझे, of course मैं को civil services का job बहुत अच्छा लगता था, लेकिन मेरे मन में हमेशा ही कि डर रहता था कि civil services का exam बहुत tough होता है, बहुत लोग बैठते हैं, बहुत कम लोगों का selection होता है, तो I don't know कि मेरा हो पाएगा यह नहीं हो पाएगा, and at 21 years of age, it is very important, मुझे ऐसा लगा कि मैं at least एक job ले लूँ, या तो मैं MBA कर लूँ, या मैं एक job ले लूँ, जिससे अगर मैं UPSC बाद में देता भी हूँ, तो मेरे पास एक backup तयार रहेगा, तो MBA मैं उस angle से करने गया था, कि मैं एक बार corporate को explore करना चा और इंडिया के साथ काम किया, तो वो तीन साल में मुझे realize हो गया कि मैं corporate sector के लिए cut out नहीं हूँ, मैं उस तरह का व्यक्ती हूँ, जो लोगों के बीच रहकर उनकी problem सुनके, उनका solution करके, ground level पे कुछ impact करके, उस से जाधा खुश होता है as compared to a cubicle में बैटके computer चलाने से, तो आप किसी भी field से आते हो, चाए आप एक field से हो, चाए आप 10 field स्विच करके civil services में है, आप हर field से अपना एक experience लेके आते हैं, और वो civil services में experience बहुत काम आता है, जैसे मैं management background से हूँ, तो मुझे ये चीज थोड़ा मैं शायद कह सकता हूँ कि क्योंकि मैंने fest वगेरा में deal किय या है teams के साथ में, तो मैं civil services में logo के साथ अच्छे से deal कर सकता हूँ, तो obviously कुछ plus minus आप लेके आते हैं अपने background से, तो जो plus है अगर उनको आप अच्छे से utilize कर पाएं, तो कोई दिक्कत नहीं है, सर सबसे पहले अब रिकासिया, आप Bits Plani में आपका selection हुआ, और फिर उसके जगे पे जो आपने पढ़ाई करी है, सर, बहां का experience बताएं से इन दोनों colleges के बारे में, experience काफी varied था, Bits में जैसे हम गएते तो, एक तो सभी 17, 18 year olds होते हैं, पहली बार college आए हैं, एक तरसे freedom मिला है, और सब अपनी अपनी branches में अच्छा करने की कुशिश कर रहे हैं, उसक आई के साथ साथ आप कैसे अपनी other extra curricular activities को balance कर सकते हैं, जब मैं B school में गया, तब मैंने ये देखा, क्योंकि B school में तो ऐसा fresher चला गया था, मेरा कोई work experience नहीं था, पर काफी लोग थे जो work ex लेके आये थे, तो B school में ने देखा कि most of the things are placements driven, मतलब हर कोई अच्छी job के लि जो relationships थे, वो शायद mostly job driven थे, जब कि undergrad में जो relationships थे, वो mostly आपके, जो आपके wing वाले लोग हो गए या जो आपके branch वाल लोग हो है, उनसे ज़ादा driven था, तो इस तरह का एक varied experience मुझे मिला, सर, एक सवाल ये भी है, मैं school students के साब साब से पूछना चाहता हूँ, कि मैं personal level पर दी, मेरे पास मैं कोई student आता है, तो मेरा personal perspective देता है, मैं सुझा हो यह देता हूँ, कि आप percentage पे focus ना करके, आप knowledge पे focus करो, लेकिन हमारी society जो ये पूछती है, कि आपके 12th में percentage कितने है, है depend on your knowledge, जैसे मैं इसको back इसले भी कर सकता हूँ, जैसे जब मैं bits में था, तो मेरे एक दो दोस्त थे, जिनका GPA कुछ खास नहीं था, उनको masters करना था, ये उनको काफी clarity थी, लेकिन obviously उन्होंने perform अच्छा नहीं गया academics में, तो ये हुआ कि उसके बाद उन्होंने जैसे research assistant बने जैसे मेरे एक दोस्ते वो IT कानपूर गया, फिर वो US चला गया, तो ये हो सकता है कि मान लीजे आपके marks कम है, या आपके grades कम है, तो आपको शायद एक दो साल extra मेहनत करनी पड़े as compared to those people जिनके marks अच्छे है, लेकिन अगर आपको ये clear है कि आपको यही करना है, आपको ये अब हाँ पहुंची जाएंगे जहां पहुंचना चाहते हैं, तो मेरे लिए it's all about knowledge, marks obviously a basic level तो होना ही चाहिए, I will not deny that, but कभी भी marks से लेकर demotivate होना मुझे कभी साहिं नहीं लगा, जैसे मैंने ये देखी है कि अभी जो है, जैसे एक aspirant की हम बात करें, नॉर्मल हम student की बात करें, तो सिर्फ और स्टेडी जी सब कुछ नहीं है, उसका mental health भी बहुत ज़ादा है, अभी हम देख रहे हैं कि बहुत ज़ादा societal cases भी depression के करण सामने आ रहे हैं, तो कहीं ना कि work pressure भी है, society का भी pressure होता है, तो सर, इन सब चीजों के आपके क्या विचार है, किस प्रकास की aspirant ने deal करना चाहिए अपने depression से, ये काफी important question है, क्योंकि अगर मैं particularly UPSC की journey की बात करूं, तो जो लोग पिछले 3-4-5 साल से लगे हुए है, depression is a very common thing, क्योंकि आप वही चीज को बार जैसे मैंने पहले भी बताया था, इसमें 2-3 चीज़ें ही काम आती है, पहली तो आपके जो near and dear ones है, उनको अपने पास रखें, उनसे motivation लें, उनसे रोज बात करें, वो बहुत important है, एक तो वो हो गया, दूसरा personal motivation की मैंने बात करी थी, और तीसरी चीज ये है कि आपको ये attempt के बाद छोड़ दिया, कुछ दोस्त ऐसे इन्होंने 2 attempt के बाद ही छोड़ दिया, उनको ये पता चल गया था कि ये exam मेरे लिए नहीं है, मैं या तो इतने घंटे बैटके पढ़नी ही सकता, या फिर इसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें पूछ रहे हैं ये लोग, जो मेरे बसके बाहर है, जो मैं शायद एक साल में gather ना कर पाऊ, तो it is very important कि अगर आप समझ चुके हो कि आपसे ये नहीं होगा, तो उसमें कोई ऐसी बाद नहीं कि आप हार गए हैं, आप बस एक बहतर रास्ता चुन रहे हैं जो आपकी capabilities का अच्छे से इस्तमाल हो पाएगा, तो क्लारिटी होना बहुत जरूरी है, मेरे साब से, सर हर वेक्ति के एक plan भी होता है, जैसे आपने इसके पहले भी कहा था कि आपका alternative choice होना चाहिए, सर आपके साब से आपका plan भी क्या था, इदि आपका selection नहीं होता, तो आप क्या करते हैं इसके बाद, मेरा plan भी actually ये था कि मै मैं mostly PhD के लिए जाता, मुझे हमेशा से ये clarity रही है, मतलब particularly corporate job के बाद clarity आ गई थी कि अगर कोई दो careers हैं जहां पे मैं अच्छा कर सकता हूँ, वो या तो civil services है या फिर teaching है, teaching क्योंकि मैंने NSS में करी थी bits पे लानी में, तो I really enjoy that, तो इसलिए मैं समझ गया था कि मैं professor बनू क्या आप 30 लिख आएंगे, आप क्या target था सर, नहीं, मुझे तो ये भी नहीं लग रहा था कि मेरा finalist में नाम भी आएगा, क्योंकि UPSC था unpredictable exam है, आपको कभी नहीं पता कि किस तरह आपके papers गए, और आपने कैसा perform किया है, हर चीज एक sort of black hole की तरह होती है, तो मुझे इसका पूछते ही जाओं, सर मैं आप से खनिवेतन करना चाहता हूं कि जो चात्र, UPSC clear करने का सपना देख रहे हैं, जो aspirants हैं, और जिनने थोड़ी बहुत कोई दिक्कत आ रही है, इस field में, सर उनके लिए आप एक सुझाव अपनी तरब से पुदाने के सब्सक्राइब कर ही है कि hard work का कोई substitute पहली बात तो नहीं है, hard work का आपको करना ही पड़ेगा, और मैं एक बहुत बड़ा follower हूँ घीता के स्कोट का कि आप कर्म करते जाए और फलकिछा न करें, वो बहुत जादा जरूरी है इस journey में, क्योंकि आप कभी नहीं जानते कि कब आपका result positive पहली बात, दूसरा आपने करीबी लोगों को अपने पास रखें, वो बहुत जादा जरूरी है, और तीसरा हर तरह की 32 से बचे और खुद की एक approach और strategy बनाए, आप देखते होंगे काफी सारे toppers, YouTube पे सब की अपनी अपनी strategy है, ऐसा नहीं है कि अगर आप उनको follow कर लेंग परसेंट अपना दिया, आपको जो लक्ष अचीव करना था, आपने वो कर लिया, तो मेरे साब से इस जर्नी में आप काफी अच्छे से आगे बढ़ जाएंगे और ultimately आपका exam clear हो जाएगा, तो सर मैं अपनी पूरी टीम की तरफ से आपका बहुत-बहुत धन्यवाद देता तो दोस्तों, आज हमने मुलकात करी IAS दिव्यानशु चोधरी सर से और मुझे पूरा भरोसा है कि आज का जो इंटर्व्यू है वो UPSC aspirants और जो collector बनना चाहते है या civil services बे जाना चाहते है और अपने देश का और अपने महाप का नाम रोशन करना चाहते हैं उनके लिए ब सवाल है जो आप दिव्यानशु सर से पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट करके जरूर बताईएगा बहुत-बहुत धन्यवाद एपिसोड देखने के लिए मैं हूँ पारस भुपते बहुत जल्दी मिलते हैं नई एपिसोड में बहुत-बहुत धन्यवाद जैहिन जै भा हूँत है।